Good morning all of you. बढ़िया, मकर संक्रांति की आपको ढेरों शुभकामनाएँ सबसे पहले तो, ठीक है। मकर संक्रांति तो हम देखेंगे, पहले पढ़ाई कर लेते हैं थोड़ी सी। तो कल अपन ने क्या पढ़ा था? कब कल अपन ने देखा था बीटा ऑक्सीडेशन के अंदर हम लोगों ने एनर्जी कैलकुलेट करी थी कि किस तरीके से बीटा ऑक्सीडेशन के अंदर एनर्जी कैलकुलेट होती है। कितने एनर्जी बन रही थी अपने पास? 130 मॉलिक्यूल बन रहे थे। कितने मॉलिक्यूल बन रहे थे? 130। टोटल तो 131 बन रहे थे, 131। लेकिन हमारे पास एक एनर्जी का जो था वो एटीपी क्या हो रहा था, काम में आ रहा था। किसको एक्टिवेट करने के लिए? किसको एक्टिवेट करने के काम में आ रहा था? अरे जो फर्स्ट मॉलिक्यूल हमारे पास था कौन था? कोएंजाइम ए, और वो कौन सा था? पामिटिक अम्ल। कौन सा था? तो पामिटिक अम्ल को एक्टिवेट करने के लिए हमारे पास क्या चाहिए था? एक एटीपी हमारे काम में आ गया था। तो नेक्स्ट क्या बचा हमारे पास? कितने? 130 मॉलिक्यूल। कितने मॉलिक्यूल? आज अपन लोग देखते हैं कि metabolism of the fatty acid है। तो हमारा टॉपिक है वो है मेटाबॉलिज्म ऑफ फैटी एसिड, मतलब वसीय अम्लों का संश्लेषण। वसीय अम्लों का संश्लेषण किस प्रकार से होता है? वसीय अम्लों का संश्लेषण। तो वसीय अम्लों का संश्लेषण हमने देखा कि वसीय अम्ल जो हैं वो क्या होते हैं, टूट करके कोएंजाइम ए बनाते हैं। तो हमारे पास पहले एक थ्योरी थी कि वसीय अम्लों का निर्माण बीटा ऑक्सीकरण का क्या है, व्युत्क्रम है, यानी उल्टी प्रक्रिया है। कि कौन सी प्रक्रिया है? उल्टी, यानी कोएंजाइम ए। हमने बीटा ऑक्सीडेशन में देखा कि वसीय अम्ल टूट करके कोएंजाइम ए का निर्माण करते हैं। क्लियर? तो वहीं पर कोएंजाइम ए जो है वो वापस आपस में जुड़ करके किसका निर्माण कर सकते हैं? वसीय अम्लों का। तो लिखिए इसके अंदर वसीय अम्लों का अम्लों का संश्लेषण बीटा ऑक्सीकरण, बीटा ऑक्सीकरण की उल्टी प्रक्रिया, उल्टी प्रक्रिया होती है, जो कि जो कि कितने भागों में कंप्लीट होती है? तीन भागों में। कितने भागों में? तीन, जो कि तीन सिस्टम के माध्यम से, तीन सिस्टम के माध्यम से पूर्ण होती है।
तीन सिस्टम के माध्यम से पूर्ण होती है। पहला सिस्टम है वो है एक्स्ट्रा माइटोकॉन्ड्रियल सिस्टम। फर्स्ट है आपके पास में एक्स्ट्रा माइटोकॉन्ड्रियल सिस्टम, दूसरा है आपके पास में वो है माइटोकॉन्ड्रियल सिस्टम, दूसरा है माइटोकॉन्ड्रियल सिस्टम। तीसरा सिस्टम कौन सा है? है? कौन सा सिस्टम है तीसरा? पहला है एक्स्ट्रा माइटोकॉन्ड्रियल, इसका दूसरा नाम क्या हो सकता है? यानी माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर हो रहा है, यानी सेल का क्या हो रहा है? डिवीजन। क्लियर। दूसरा माइटोकॉन्ड्रियल, दूसरा क्या है? नहीं, दूसरा कौन है? माइटोकॉन्ड्रियल। और तीसरा है अपने पास में वो है, उसका नाम है माइकोसोमल। क्या नाम है? माइकोसोमल। थर्ड नंबर पे अपने पास में है वो है अपने पास माइकोसोमल सिस्टम, माइकोसोमल सिस्टम। ये तीनों के तीनों ही सिस्टम कहां पर कंप्लीट होते हैं? कोशिका के शक्ति ग्रह माइटोकॉन्ड्रिया में, the cell of the power house. Clear? तो चलिए नेक्स्ट सबसे पहले स्टार्ट करते हैं extra mitochondrial system. First portion अपने पास extra mitochondrial system. Extra mitochondrial system में क्या होता है कि एक्स्ट्रा माइटोकॉन्ड्रियल सिस्टम में कोएंजाइम ए का निर्माण होता है। कौन से एंजाइम की उपस्थिति में? सिंथेटेज एंजाइम की उपस्थिति में। तो लिखिए इसके अंदर सिंथेटेज एंजाइम की उपस्थिति में, लिखिए सिंथेटेज एंजाइम की उपस्थिति में, सिंथेटेज एंजाइम की उपस्थिति में, अब ये सिंथेटेज एंजाइम है कौन सा? अरे सिंथेटेज एंजाइम है कौन सा? सिंथेटेज एंजाइम है डीहाइड्रोजिनेज सिंथेटेज एंजाइम। कौन सा है? Dehydrogenase synthetase enzyme. तो सिंथेटेज एंजाइम की उपस्थिति में कोएंजाइम ए तथा मैलोनिक अम्ल तथा मैलोनिक अम्ल एटीपी की उपस्थिति में उपस्थिति में पामेटिक अम्ल का निर्माण करते हैं। कौन से अम्ल का निर्माण करते हैं? पामेटिक अम्ल का निर्माण करते हैं। ठीक है, क्योंकि हमारे पास यही सबसे जो है कहा जा सकता है कि संतृप्त और आसान वसीय अम्ल है। क्लियर? पामेटिक अम्ल, पामेटिक अम्ल सरल एवं संतृप्त वसीय अम्ल है, वसीय अम्ल है जो कि ऊतकों में, जो कि ऊतकों में उपस्थित होता है। जीवों के जो ऊतक होते हैं, टिश्यू होते हैं, उसके अंदर क्या होता है? ये उपस्थित होता है। ठीक है, टिश्यू जिसको अपन बोलते हैं ना, जैसे अपने पास शरीर में, मानव शरीर के अंदर जो मसल्स बनी होती है, ऊतक कोशिकाएं जिससे मिलके बनी होती है, उसके अंदर। तो हम क्या लिख सकते हैं, अभिक्रिया क्या हो गई? एसिटाइल कोएंजाइम ए प्लस दूसरा कौन सा है, मैलोनिक अम्ल प्लस 14H प्लस कन्वर्ट करके, और ये बनाते हैं हमारे पास पामिटिक अम्ल प्लस H2O, पामिटिक अम्ल प्लस H2O। हो गया। चलिए नेक्स्ट, सबसे पहले अब इसकी कितनी स्टेप है, ये सेवन स्टेप में पूरी होता है। कितने स्टेप में? सेवन। फर्स्ट स्टेप डालिए, एसिटाइल कोएंजाइम ए का निर्माण। पहली स्टेप है आपके पास एसिटाइल कोएंजाइम ए का निर्माण। ठीक है, अब यहां पर क्या होगा कि आपके पास में एक तो कौन है, कोएंजाइम एवं एटीपी, ये दोनों के दोनों हैं, वो क्या करते हैं? एसीटेट को एक्टिवेट करते हैं। किसको एक्टिवेट करते हैं? तो कोएंजाइम एवं एस एटीपी एसीटेट को एक्टिवेट करके एसिटाइल कोएंजाइम ए का, एसिटाइल कोएंजाइम ए का निर्माण करते हैं। यह है आपके पास एसीटेट प्लस दूसरा कौन आया, एटीपी प्लस कोएंजाइम ए, ये मिलकर के और क्या बनाते हैं, C S three single bond C O S C O A, acetyl coenzyme A, ठीक है, इसका निर्माण करते हैं। ये है आपके पास acetyl coenzyme A, acetyl coenzyme A का निर्माण करते हैं। लिख लिया। नेक्स्ट सेकंड पॉइंट है अपने पास, बी पोर्शन है, वो है एसिटाइल कोएंजाइम ए का कार्बोक्सिलेशन। हेडिंग डालिए, acetyl, acetyl coenzyme A, acetyl coenzyme A का एसिटाइल कोएंजाइम ए का कार्बोक्सिलेशन। एसिटाइल कोएंजाइम ए का कार्बोक्सिलेशन ये होता है एएमपी की उपस्थिति में। किसकी उपस्थिति में? एएमपी की उपस्थिति में। तो एसिटाइल कोएंजाइम ए जो है वो एएमपी की उपस्थिति में अभिक्रिया करके और किसका निर्माण करता है? मेलोनिक कोएंजाइम ए का निर्माण करता है। तो लिखिए एसिटाइल कोएंजाइम ए एएमपी की उपस्थिति, एएमपी की उपस्थिति में, एएमपी की उपस्थिति में डीहाइड्रोजिनेज, डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम की संलग्नता के साथ मैलोनिक कोएंजाइम ए का निर्माण, मैलोनिक कोएंजाइम ए का निर्माण करता है, मैलोनिक कोएंजाइम ए का निर्माण करता है। लो लीजिए आपके पास C S three C O S C O A plus A M P, acetyl coenzyme A A M P तथा डिहाइड्रोजनेज एंजाइम की उपस्थिति में अभिक्रिया करके बनाता है C O O H single bond C H two C O S C O A. ये क्या है आपके पास? मैलोनिक कोएंजाइम ए, और ये है आपके पास एसिटाइल कोएंजाइम ए। ये एएमपी की उपस्थिति में अभिक्रिया करके मैलोनिक कोएंजाइम ए का निर्माण करता है। हो गया। नेक्स्ट अपने पास थर्ड पॉइंट है, वो है एसिटाइल कोएंजाइम ए तथा मैलोनिक कोएंजाइम ए का स्थानांतरण। हेडिंग डालिए, एसिटाइल एवं मैलोनिक समूह का, एसिटाइल तथा मैलोनिक समूह का स्थानांतरण का स्थानांतरण। एसिटाइल तथा एसिटाइल तथा मैलोनिक समूह का स्थानांतरण, स्थानांतरण। लिखिए इसके अंदर, लिखिए एंजाइम, लिखिए enzyme fatty acyl isomerase, fatty acyl isomerase की उपस्थिति में, फैटी असाइल आइसोमरेज की उपस्थिति में acetyl coenzyme A, acetyl coenzyme A तथा malonic coenzyme A, malonic coenzyme A से एसाइल समूह, एसाइल समूह Acyl carrier point protein, acyl carrier protein को स्थानांतरित हो जाते हैं। असाइल कैरियर प्रोटीन को, असाइल कैरियर प्रोटीन को स्थानांतरित हो जाते हैं। असाइल कोएंजाइम तथा, तथा लिखिए आगे, तथा एक, तथा एक नए यौगिक का निर्माण करते हैं, नए यौगिक का निर्माण करते हैं जो कि, जो कि मैलोनिक समूह है, जो कि मैलोनिक समूह है तथा एसिटाइल समूह को, मैलोनिक समूह है तथा एसिटाइल समूह को स्थायित्व प्रदान करता है, स्थायित्व प्रदान करता है। कोएंजाइम ए जैसा था वैसा का वैसा बाहर निकल जाएगा, क्लियर। और ये क्या बन गया हमारे पास, एक नया ही कंपाउंड बन गया जिसका नाम है एसिटो एसिटाइल। क्या नाम है? एसिटो एसिटाइल, क्लियर। दूसरा अपने पास मैलोनिक अम्ल था, C O O H single bond C S two C O S C O A plus, reaction करके क्या बनाएगा, single bond C S two C O S A C P plus C O A S H. ये दो कंपाउंड बनाएंगे जो कि इसको मैलोनिक समूह और एसिटाइल समूह को क्या प्रदान करेगा, स्थायित्व प्रदान कर देगा। नेक्स्ट है अपने पास, वो है अपने पास कंडेंसेशन। नेक्स्ट लिखिए कंडेंसेशन।
इसमें लिखिए लिखिए इसके अंदर एसिटाइल कोएंजाइम ए व मैलोनिक कोएंजाइम ए आपस में संघनित होकर, आपस में संघनित होकर एसिटो एसिटाइल एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए का कोएंजाइम ए का निर्माण कोएंजाइम ए का निर्माण करते हैं, जो कि जो कि उत्तकों में, जो कि उत्तकों में संश्लेषित होता है, जो कि उत्तकों में संश्लेषित होता है। इसका नाम है एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए। ये आपके पास में आ गया कौन सा, ये कौन सा है, एसिटाइल कोएंजाइम ए, और ये है आपके पास मैलोनिक कोएंजाइम ए। ये आपस में संघनित होते हैं। संघनित का मतलब आपस में जुड़ते हैं और जुड़ करके क्या बनाते हैं, एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए का निर्माण करते हैं, एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए बना देते हैं। हो गया, ठीक है। इस वाले पोर्शन को यहां पे आप लिख लीजिए। नेक्स्ट इसका दूसरा नाम है वो लिखिए एसिटो एसिटाइल एसीपी, एसिटो एसिटाइल एसीपी या एसिटो एसिटाइल सीओए। ठीक है, नेक्स्ट आता है अपने पास, नेक्स्ट पॉइंट है वो है आपके पास एसिटो एसिटाइल एसीपी का अवकरण क्या है? अवकरण। देखिए ये आपके पास में है C S three C double bond O single bond C H two C O S A C P. ये जो है वो वाटर मॉलिक्यूल के साथ अभिक्रिया करेगा और अभिक्रिया करके आपके पास बनाएगा C S three single bond C O H H single bond C H two C O S A C P. इसका नाम क्या है? बीटा हाइड्रोक्सी क्यूप्राइट। लिखिए इसके अंदर, लिखिए एसिटो एसिटाइल एसीपी, एसिटो एसिटाइल एसीपी जल के एक अणु के साथ अभिक्रिया करके, जल के एक अणु के साथ अभिक्रिया करके बीटा हाइड्रोक्सी, बीटा हाइड्रोक्सी क्यूट्राइल का निर्माण करता है। बीटा, बीटा हाइड्रोक्सी, ये लिखा, बीटा हाइड्रोक्सी क्यूट्राइल का, बीटा हाइड्रोक्सी क्यूट्राइल का निर्माण करता है, बीटा हाइड्रोक्सी क्यूट्राइल का निर्माण करता है। ठीक है, अब अपन ने पिछली बार वाली बीटा ऑक्सीडेशन के अंदर अपन ने क्या किया था, वहां पर भी बीटा हाइड्रोक्सी प्रोडक्ट बना था और उस बीटा हाइड्रोक्सी प्रोडक्ट को अपन ने किसमें कन्वर्ट किया था, असंतृप्त अल्फा बीटा में किया, नहीं किया था? तो अगला पॉइंट भी वही है, क्या? असंतृप्त अल्फा बीटा एसाइल एसीपी का निर्माण। नेक्स्ट, ये लिख लिया ना आप लोगों ने? तो यहां से नेक्स्ट क्या होगा, इस वाले पोर्शन का यहां से OH और यहां वाले पोर्शन का H वापस क्या होगा, वाटर मॉलिक्यूल के रूप में बाहर निकल जाएगा और हमारे पास मिल जाएगा C S three C H double bond C H two. Clear? तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास में, वो लिखिए अल्फा बीटा असंतृप्त एसाइल एसीपी का निर्माण, एसीपी का निर्माण। तो लिखिए C S three single bond C O H H C S two C O S A C P. इसको जैसे ही आप क्या करोगे, डिहाइड्रेट कराओगे तो इसमें से वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा और C S three single bond C H double bond C H single bond C O S A C P, इसको कहा जाता है असंतृप्त, असंतृप्त beta alpha beta acyl ACP, alpha beta acyl ACP. आप सीधी रिएक्शन लिख लीजिए इसके अंदर, लिख दिए। अब हमें असंतृप्त, असंतृप्त हमें नहीं चाहिए, क्यों? क्योंकि ये अनस्टेबल है। कौन है? अनस्टेबल। इससे अपने को क्या चाहिएगा? संतृप्त बनाना पड़ेगा, और संतृप्त बनाने के लिए हमें इसका क्या कराना पड़ेगा? हाइड्रोजनीकरण कराना पड़ेगा। क्या कराना पड़ेगा? हाइड्रोजनी। तो नेक्स्ट हमारा पॉइंट है, वो हमारा पॉइंट है कौन सा? असंतृप्त, असंतृप्त एसाइल एसीपी से संतृप्त एसाइल एसीपी का निर्माण। ठीक है, इसमें क्या होगा? हाइड्रोजनीकरण करवाएंगे। क्या करवाएंगे भाई? तो क्या बनेगा आपके पास? C H three single bond C H double bond C H single bond C O S A C P. इसका हाइड्रोजनीकरण करवा दीजिए, हाइड्रोजनीकरण, और हाइड्रोजनीकरण करवाते ही हमें मिलेगा C H three single bond C H two C H two C O S A C P. इसको कहा जाता है संतृप्त असाइल एसीपी। क्या कहा जाता है? संतृप्त असाइल एसीपी। क्लियर? और हमारा मेन मकसद यही था, एक्स्ट्रा माइटोकॉन्ड्रियल जो सिस्टम है उसके अंदर हमें क्या मिलना था? कोएंजाइम ए से यानी एसीटेट से हमें मिलना था संतृप्त असाइल एसीपी का निर्माण करना था। आ गया समझ में? अब ये जो संतृप्त असाइल एसीपी, हमारा मेन मकसद क्या है? क्या बनाना? फैटी एसिड बनाना। क्या बनाना? तो ये हमारे पास पहला सिस्टम था, वो था कौन सा? एक्स्ट्रा माइटोकॉन्ड्रियल सिस्टम, जिसमें हमें किससे क्या मिला? एस कोएंजाइम ए, कोएंजाइम ए और से हमें क्या मिल गया? संतृप्त असाइल एसीपी। अब ये संतृप्त असाइल एसीपी किसके पास जाएगा? माइटोकॉन्ड्रिया के पास। किसके पास जाएगा? और माइटोकॉन्ड्रिया से देन आगे की प्रोसेस होगी जो हम हमारी कल की क्लास के अंदर करेंगे। ठीक है, कल की क्लास के अंदर इसका नेक्स्ट स्टेप देखेंगे जिसके अंदर एसाइल, संतृप्त एसाइल कोएंजाइम ए जो है वो आगे अभिक्रिया करता है और किस प्रकार से वापस फैटी एसिड का फॉर्मेशन होता है। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।